क्या आपके घर में ऐसा ही लडाई जगडा होता है जीवन साथी से बनती नहीं या फिर आपके घर में ऐसे रोमांस होता है घर में प्यार होता है तो ठीक है लेकिन अगर लडाई होती है तो हो सकता है आपने अपना जीवन साथी गलत चुना हो अगर आप जीवन साथी चुन बेश राशी के लोग बहुत ही मददगार और डायावान होते हैं इनको दूसरों को सुख देने से शांती मिलती है इनकी केमिस्ट्री व्रिश्चिक कर्क तुला और कन्या राशी के साथ अच्छी रहती है व्रिश्चिक राशी के लोग अपने उपर बहुत जादा कंट्रोल रखते हैं इनको सभी काम रीती रिवाजों के अनुसार ही करना पसंद होता है ये अपने पार्टनर को भी काफी सोच विचार के बाद चुनते हैं इनकी जोड़ी मिथुन, कुम्भ, धनू और कन्या राश राशी वालों के साथ बहतरीन होती है मिथुन राशी वाले लोग रिलेशन्शिप को तवज्जो देते हैं इसलिए इनको कर्क, प्रिश्चब, मकर और कन्या राशी के लोगों को आसानी से इनकी ट्यूनिंग बैठ जाती है कर्क राशी के लोग दूसरों की खुशी में ख सबसे अच्थ ऑप्षन है सिंग राशी के लोग! यह लोग थोड़ी से घ्लदा समझ्जदार होते हैं अपनी से सेंसस से जल्द ही जान लेते हैं अपने पार्टनर का दिल कैसे जीत लिया जाए वैसे तो किसी भी राशी के व्यक्टि के साथ आसानी से अजस्ट हो जाते है लेकिन इनकी chemistry सिंग, विश्चिक, मेश, धनू राशी वालों के साथ शानदार होती है कन्या राशी के लोग, ये लोग काफी बेबाक और खरा बोलने वाले होते हैं ये अपने मन में कुछ नहीं रखते और साधगी पसंद करते हैं इनकी chemistry मेश, सिंग और मिथुन राशी वाले लोगों के साथ अच्छी जचती है अब आखिर छे राशियों का इंतजार खत्म कर देती हूं आपको अपनी राशी के हिसाब से किस राशी के पार्टन को चुनना हैं आईए ये बता देती हूं आपकी जिन्दगी रोमैंस में बीते गई तुला राशी के लोगों को फ्यार पाने के लिए बहुत मेहनत करनी बढ़ती है लेकिन प्यार मिलने के बाद पूरी शिद्दत से निभाते हैं इनकी जिन्दगी सिंग मेश मिथुन और कुम राशी के लोगों के साथ प्यार से बीचती हैं व्रिश्चिक राशी के लोग प्रेम के बूखे होते हैं हमेशा प्यार के लिए तयार रहते हैं ये कभी भी प्यार से संतुष्ट नहीं होते और अपनी ख्वाइशों को पूरा करने के लिए किसी भी हद तक चले जाते हैं इनके लिए व्रिश्चिप, सिंग, व्रिश्चिक और मीन राशी वाले लोग बैस्ट हैं धनूराशी के लोग बहुत ही जादा रोमैंटिक होते हैं ये लोग अपनी जिन्दगी व्रिश्चिप, तुला, मीन और मकर राशी के लोगों के साथ खुशी से बिता देते हैं मकर राशी के लोग फ्यार और क्यार के बूखे होते हैं इन्हें किसी भी एडवेंचर से, किसी भी रिस्क से डर नहीं लगता और सब कुछ experience करना चाहते हैं इन लोगों को शांत और समझने के लिए मेश, मिथुन और कुम राशी के लोग परफेक्ट होते हैं ये राशी के लोग इन मकर राशी वालों को पूरा समझेंगे और साथ भी देंगे अब कुम राशी वाले कैसे होते हैं ये थोड़े से शर्मीले होते हैं और तो और ये लोग rejection से डरते हैं इसलिए चाहते हैं कि इन्हें खुद proposal आए व्रिश्चप राशी वालों के साथ कर्क, व्रिश्चिक, कन्या और मकर राशी वालों के साथ इनकी जिन्दगी हसते खेलते बीचते हैं मीन राशी वाले जो लोग होते हैं ये लोग थोड़े संकी होते हैं गुसेल, छिर्चुडे और एक राय वाले होते हैं इसलिए इनकी जिन्दगी सिंग, फ्रिष्चिक और तुला राशी के लोगों के साथ खुश हाली के साथ बीच सकती हैं क्योंकि सिंग, फ्रिष्चिक और तुला राशी के लोग किसी का भी दिल आसानी से जीत लेते हैं और आसानी से अज्यस्ट हो जाते हैं